न्यूस नशा आदत हर खबर की अधे कर्देजन है लो मेदारे हैं आपे सबिकाव के लिए आपे लेशन आपकर के लिए एक लोगाटर आपकी पाकट और आपकी सेख्टी है कर दो यह एक बाटर रंजब कर दो आपकीजी है आपे अजुने की तो मैद कुझी मैं सुखन तो आपकी नहीं है कर दिया कर दिया कर दिया आपकीजी आता भे जबे ओंडेस भाटी पे रिकार हो रादी जी शीनमी पेंका रादी जी यहां पर उपसे सबाद्वादी पार्टी के सभी हमारे नेता कारकंता कौंगे इस पार्टी के सभी बड़िश नेता सभी पार्टी का साथी पुपका अदंबूर मैं सबसे कहने भारा जो यात्रा में आई हुए सभी कि दोनों दोनों के काईड़ता हो राम जुनता का बहुत दोनों भी बाजारा बार प्रिकट करना चाहता हुए याजरा शेहर बुदे में जाना जाता है बुदे खुशी है इस पार्टी कि ये महुपों की दुदान को लेकर के जो चले हैं इस शेहर में बजा में ही तुना शेहर महुपों का शेहर है जितनी महुपों बन सकते हैं फ़कर के ले जाईए और प्रूरी याजरा में पार्ट पे चले जाईए आने बाए समय में जो चुनापी है वो लोगतंद बचाने की चुनापी है संबिदाय बजाने की चुनापी है जिनको हाबा सम्मान मिलना चाहिए इतने वर समबाद की सम्मान नहीं और लोगत उसमें की लादा बजादी जन्ता पार्टी ने जूटने का कान किया है इस घर्टन के बाद जो सुन्जी जागा है वो एकी सुन्जें से के भाजपा हटाओ भाजपा हटाओ देश्कों बचाओ संकत बिदाओ और अस्ती हरो भाजपा हटाओ जो बियां सी आरे के संद्धान के पचेगा यहां तक सवाल में किसानों के भाजपा है जो लोग किसानों का नावाद देते हुए ठट नहीं रहें आज सरकार के फिराप उनकों किसान धड़ा है यह सरकार हो है जो तारा कराम वाई किसानों की ंंगता हज़ा जड़ा से थाधा सब्सके है इनाथяет हाने का ज़ीने शुक्त नहीं है जारा कि आर्सा से जदा पिसानों की जान चली गई ऐस खिस हसान अपना हाग और स्ञमान चाने का लेकद है हमें उम्मीद है कि आने वाले समय में दिल्ली में पास पहते ही इंडिया गड़बंदर के सरकार बन करके किसान और समान दिलाने करने करेगी लखेबल सम्मान बन जूंदी को माँदे हैं कि दिनारा हम सब लगाते हैं जय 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 किसान और बीजेटी के लोग खकते नहीं भारत माता की जय बोल करते सोचो इस देश का किसान तुद्री हो नौजमान के सपने तोड़े जा रहे हो नौजमान का भविश्चिना हो उनके हाथ में नौक्री और रोजगार नहों नौक्री और रोजगार और डिग्री को लेकर के चिंतित हो खबरे ये भी आ रही है कि नौजमान अपनी डिग्री जला करके आख भत्या कर रहे हैं ऐसी परस्तियों में और जाब उतक्तेंस में सबसे ज्यादा भट्पी होनी चाहिए थी लेकिन नौक्रिया नहीं मिली रो को का हो एक कमान की सरकार है इसिए लीग हो पहुंपेपर और यह लीग जांबूज करे स्था करती है तो इसरी करती है क्योंकि वोॉजमाट प्रेमो नियदुए नियत रहती हैं वा कि कुछ लूब को कांश हो लाप जाने का सथा रहा है इंडिया के तंदर और पीडिये की कराही इंडियों को हगाने का काम पनेगी यह पीडिये जहां जहां आवास उठाएगा वहाँ पाफी दिन्ता पाटी कर सफाय होगा और इस यात्ना के मात्यम से जो संदेश जारा है जो उसको बदाई रेता हूं आवल ने को हुँँगा हमाम अतने राइकर का साथियों को है इन्वा देना हूं जिनों इसे आपको सफ़त नदेना का सफ़त नभी होगा जब उत्तम जे से बादी जन्ता पाटी का सफाय होगा असी हराओ लोगतन बचाओ बीजेपी भागाओ वाल गादे वाल गादे वाल गादे तने बाद अगिलेषी प्रियमका कॉंग्रेस पार्टी के अजेर राएंजी हमारे सब सीनियर नेता समाजवादी पार्टी के सीनियर नेता हमारे कार्य करता समाजवादी पार्टी के कार्य करता इसके हमारे मित्रों आप सब कमें यहां दिल से बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ एक साल हुए हमने भारत जोड़ो यात्रा गन्या कुवारी से कश्मीर तक 4000 किलोमिटर चली समुतर के टट से हम शुरू हुए हिमालाय की बर्फों तक हमारी यात्रा गई और यात्रा के अंदर से एक नारा आया एक व्यक्ति आया दोरता हुआ ऐसे के भीड है उस भीड में से व्यक्ति आया दोरता हुआ मेरे सामने कड़ाओ के ऐसे कहता है राहुल जी मैं जानता हूँ आप क्या कर रहे हो मैंने पूछा भाईया बताओ मैं क्या कर रहा हूँ कहता है राहुल जी आप नप्रत के बासार में महबद की दुकान खोड़े लिक रहे हूँ और यही हम अब मिलकर अधिनेश जी प्रियांका जी इंडिया गट बंदन हमारा सबसे पहला और सबसे ज़रूरी काम जो हिंडुस्तान में नप्रत बहलाई गई है जो भाई को भाई से लड़ाया गया है और भाई को ड़राया गया है इसके किलाफ हमें खड़ा होना है मिलके खड़ा होना है और ये देश जो है ये नप्रत का नहीं है ये महबत का देश है सही बात है नप्रत को देश है ना तो पहली लड़ाई नप्रत को खतम करने की लड़ाई है मैं आपसे पूछता हूँ नप्रत को नप्रत से काता जाता है नहीं नप्रत को सिर्फ महबत काच सकती है सही बात नप्रत को किस चीज़ से काता जाता है सुनानी मेंने ये महबत से काता जाता है और आम इनकी नप्रत को महबत से मिटाएंगे अब यात्रा पे जब मैं चल रहा था लोगों ने मुझे कहा कि राउल जी आप 4000 किलोमिटर चल रहे हो मैं उनसे पूछता था भाईया आप मुझे बताओ इस नफरत का कारण क्या है मुझे कहते थे राउल जी इस नफरत का सबसे बड़ा कारण है कि हिंदुस्तान में अन्याई फैल रहा है गरीबों को अन्याई किसानों के गिलाप अन्याई मद्दूरों के गिलाप अन्याई महिलाओं के गिलाप अन्याई अगर आप गरीब हो आपके साथ 24 गंता इस देश में अन्याई होगा तो नफरत का कारण अन्याए है और इसी लिए हमने बारा चोड़ो यात्रा में अन्याए शप्त जोड़ दिया है अब यहां भीड से मैं पूछना चाता हूँ इस देश में पिछले वर्क है कितने लोग है पचास परसेंट पचास परसेंट इस देश में दलित वर्क कितने लोग है 15% इस देश में माइनॉरिटी सारी की सारी मिलादो मुसल्मान, सी, किसाई, कितने हैं जेन, कितने हैं 15% पचास और 15 कितना हुआ पैसट और 15 कितना हुआ उसमें 8% आ दिवान की चोड़तों कितना हुआ? कितना हुआ? 80 इंदुस्तान की सबसे बड़ी कंपनियों की लिस्ट निकालो उनके मालिकों की लिस्ट निकालो और आपको दिखेगा कि 88% में से एक मालिक नहीं है आपका आप फिर Senior Company की Management की लिस्ट निकालो आपका नहीं है फिर मीडियो में लाओ मीडिया की कंपनी की मालिकों की लिस्ट निकालो 80% का एक भी मीडिया का मालिक नहीं एक भी मीडिया में मालिक नहीं मीडिया के बड़े-बड़े पत्रकारों की लिस्ट निकालो 88% का एक वहाँ पे नहीं मिलेगा प्राइवेट हस्पतालों की लिस्ट निकालो, वहाँ नहीं बिलेगा प्राइवेट कॉलेज उनिवाइसिटी की लिस्ट निकालो, वहाँ नहीं बिलेगा तो आप लोग हो वहाँ आपके लोग है काम मैं बताता हूँ आपके लोग मंद्रेगा की लिस्ट में होंगे आपके लोग कॉंट्राइक लेबर की लिस्ट में होंगे आपके लोग मज़़ूरी करते हैं यही हमें बदलना है यही नयाय समाजिक नयाय का मतलब है बाई और मैंनों हिंदुस्तान के बजट को नबे लोग बाठते हैं सबसे बड़े आये सबसर मैंने इंकी लिस्ट निकाली नबे में से तीन पिछड़े वरके हैं तीन दलित वरके हैं एक आदिवासिवर्का है और अगर सौर रुपे बजट में कर्च होता है तो आप साब लोग मिला कर छे साथ परसेंट बजट के भागीदारी रखते हो तो सच्चा ही है कि हिंदुस्तान में लंबे लंबे बाशन चलते हैं अगर जो गड़ी लोग हैं पिछड़े लोग हैं धलित हैं माइनॉरिटी के लोग हैं आदिवासिए लोग हैं उनकी इस देश में भागीदारी है ही नहीं और यही इंडिया गटबंदन का लक्ष है हम समाजिक न्याय के लिए लड़ रहे हैं और ठिक न्याय के लिए लड़ रहे हैं किसानों के लिए लड़ रहे हैं किसानों को सिर्फ एक चीज़ चाहिए उन्होंने कहा है कि हमें लीगल MSP दे दीजिए गरिद सरकार कहती है कि हम आपको लीगल MSP नहीं देंगे लीगल MSP आपको नहीं मिलेगी इंडिया गटबंदन ने कॉंगरेस पांटी ने कहा है जैसे हमारी सरकार आई हिंदुस्तर के किसानों को हम लीगल MSP दिलवा देंगे एक मिनट नहीं लगेगा तो यह न्यार की लवाई है महपत की दुकान खुलनी है और मैं अकिलेस दी को समाजवादी पार्टी के सब सारे करताओं को लीगलस में तो इस पार्टी के सारे करताओं को सब सो बढ़ाई देता हूँ और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर फॉलो करें ट्विटर पर और लाइक करें फेस्बुक पर और ज्यादा जानकारी के लिए आपको टाइप करना होगा सिर्फ न्यूस नशा